बागवान साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज हम इन दो प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं। एक है हमारे पास ह्यूमी जेल, जिसको हम ड्रेंचिंग के द्वारा जो है अपने छोटे प्लांट में जो है दे रहे हैं, जो तीन से चार साल तक के प्लांट है या जो हमने इसी साल लगाए हैं और जो नर्सरी है हमने दी हुई, उसमें भी हम इसको जो है उपयोग में ला रहे हैं। ये जो है सीड की ट्रीटमेंट भी करता है, ठीक है। तो इसमें इसको फॉलियर स्प्रे से भी दे सकते हैं, ड्रेंचिंग भी कर सकते हैं। ये रूट की ग्रोथ के लिए काम करता है और स्ट्रेस में भी काम करता है, प्लांट को स्ट्रेस से भी बचाता है। इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। ये जो है हम ड्रेंचिंग के माध्यम से इसको डाल रहे हैं। ये मॉइस्चर मेंटेन करता है, इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट भी रहते हैं, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें इसमें है। तो इसका प्रयोग हम कर रहे हैं। इसका प्रयोग हमने अभी जनवरी मंथ में भी किया था, जो हमने नए प्लांट लगाए थे उनमें जो है काफ़ी अच्छी जो है ग्रोथ हमें देखने को मिली, जो अभी एक मंथ के अंदर अंदर ही जो है हमने इसको जो है यूज़ किया था, तो उसमें देखने को मिली। और फिर जो है दूसरा प्रोडक्ट है हमारा ये वी रिच, ये जो है माइक्रोराइजा है, लिक्विड फॉर्म में है, वन लीटर का। तो इसमें जो है improve the plant growth, increased uptake of phosphorus, sulphur, calcium and zinc. जो भी हम न्यूट्रिएंट जो है प्लांट में देते हैं उसको अपटेक करने का काम करता है, प्लांट की ग्रोथ करता है। ये माइक्रोराइजा हमने पाउडर फॉर्म में डाला था, इससे भी जो है का, काफ़ी बेनिफिट जो है हमें नए प्लांट में देखने को मिले। तो इन दोनों को जो हम ड्रेंचिंग के माध्यम से अप्लाई कर रहे हैं। ड्रेंचिंग करने का तरीका क्या है, जो आपका पिट्ठू स्प्रेयर है छोटे वाला, इस पे जो है इसका घोल बना के जड़ उसकी जैसे प्लांट के जो नज़दीक तना है उसके थोड़ा सा आधा फीट डिस्टेंस डिस्टेंस में हम इसकी जो है इसका जो छिड़काव करेंगे, इसका जो नोजल की जो थोड़ी मोटी धार बना के पानी की इससे डालेंगे। तो ये प्रोडक्ट काफ़ी यूज़फुल है बागवान बागवान साथियों। इससे जो है प्लांट की ग्रोथ जो हमने काफ़ी देखी है, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ जो है इससे जो नए प्लांट है उनमें आई एकदम से। बहुत सारी आइज़ जो है उसमें ब्रस्ट हो चुकी है, बिना नोचिंग किए जो है हमारे को काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिली है। कोई भी जो आइज़ है वो स्लीप मोड में नहीं है, सारी जो ऑन हो चुकी है। तो प्लांट हमने पहले भी लगाया, जब हम इस प्रोडक्ट को यूज़ नहीं कर रहे थे इन दोनों को, तो उतनी ग्रोथ जो है प्लांट में नहीं आती थी। तो इन दोनों का उपयोग करके शायद उसमें कुछ ही साल ऐसा हुआ होगा, क्योंकि हमें उसमें बदलाव जो हमें काफ़ी देखने को मिले। तो आइए शुरू करते हैं। इस तरह से हम फिर इसको अप्लाई करते हैं बागवान साथियों। देखिए जो ये आपका तना है इसके चारों तरफ जो है हमने इसको इसकी ऐसे ड्रेंचिंग कर देनी है।